हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? I hope आप लोग ठीक होंगे। new tips new hack के साथ आ गए फ्रेंड्स रोज़ की तरह। तो आज का जो टिप्स है बहुत ही यूज़फुल होने वाला है। बहुत ही कमाल कमाल का टिप्स एंड ट्रिक्स लेकर आई हूँ, जो कि समय की बचत और साथ में पैसे की भी बचत हो जाएगी और एक स्मार्ट हाउस पाइप भी बना देगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आप लोग पूरा वीडियो देखिए। पहला टिप्स है इस तरीके से बेल्ट से लेकर, ये बेल्ट है, इसे हम दो तरीके से यूज में लेंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से हम बेल्ट को जब हस्बैंड पहनते हैं उसके बाद रखते हैं तो कहीं दरवाजे के पीछे टंगा हुआ रहता है या फिर अलमारी में इस तरीके से रखा हुआ रहता है, तो बहुत सारा जगह भी लेता है और फिर अच्छा भी नहीं लगता है देखने में। तो फ्रेंड्स, आज हम जो है इसको पहले तो हम फोल्ड कर रहे हैं, तो इस तरीके से आप फोल्ड को कर देते हैं बेल्ट को, तो ये छोटा सा जगह में आप बहुत सारे बेल्ट को एक जगह रख सकते हैं। और दूसरा यूज इसका क्या है फ्रेंड्स, तो पहले तो हम इसको रख लेते हैं सही से, देखिए कुछ इस तरीके से। तो आपके पास दो तीन बेल्ट है तो आप एक में कर कर वो सारे रख सकते हैं। इतना सा जगह में आपका दो तीन बेल्ट आ ही जाएगा फ्रेंड्स। चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें बेल बटन के साथ और आगे शेयर भी करना। तो फ्रेंड्स, ये देखिए इस तरीके से आप फोल्ड कर कर रख सकते हैं। इस तरीके से आप दो तीन बेल्ट एक में ही छोटा छोटा कर कर इस तरीके से रखेंगे तो छोटे से जगह में भी आ जाएगा। दूसरा है इस तरीके से आप आजकल बहुत सा मोबाइल भी चलाते हैं और कभी हम kitchen में काम करते करते कुछ ऐसा बात होता है जैसे कि हम बात भी कर रहे हैं तो इस तरीके से कहीं पे भी रखना पड़ जाता है। नहीं तो फिर कोई चीज़ हम देख रहे हैं, किसी का वीडियो देख रहे हैं तो इस तरीके से हम कहाँ पे kitchen में रखें, तो आप इस तरीके से भी बेकार बेल्ट है तो आप बना कर रख सकते हैं और अच्छे से आप अपने मोबाइल का स्टैंड बना सकते हैं एक बेकार बेल्ट से। अगला है फ्रेंड्स, इस तरीके से कंघी से लेकर, कंघी अक्सर सभी लोग यूज करते हैं। अब कहीं बाहर चले गए तो फिर वहाँ भी अब कोई रिलेशन है तो वो मांग लिए तो उनको आप दे देते हो, फिर पता नहीं होता है कि इनके बाल में क्या गंदा हो जाता है ना कंघी। तो फ्रेंड्स देखिए हमें करना क्या है, या फिर घर में आपकी कंघी गंदी हो गई हो तो बिना सर्फ बिना साबुन से आप इस तरीके से साफ़ कर सकते हैं। जैसे कि टेलकम पाउडर आप ले लें इस तरीके से और कंघी पे छिड़क दें। आप देखिएगा फ्रेंड्स कितने अच्छे से सारे गंदगी साफ़ हो जाएंगे। तो देखिए कितना सारा ये है, एक मेरा गंदा बहुत है जो कि हम इसे वीडियो बनाने के लिए ही साफ़ नहीं किए थे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बिना मेहनत का और बिना सर्फ या पानी का आप कैसे साफ़ कर सकते हैं, तो देखते रहिए आप किस तरीके से साफ़ करेंगे। तो यहाँ पे फिर से हम टेलकम पाउडर दूसरे साइड में हम इस तरीके से डाल दिए हैं। और फ्रेंड्स देखिए हम ब्रश से हम इस तरीके से रगड़ देंगे तो हमारा समय भी कम लगेगा और फिर हमारा जो है कंघी भी साफ़ हो जाएगा।
जितने भी तेल का चिपचिपापन इसमें होगा वो सारा पाउडर के पाउडर से बाहर आ जाएगा और जितने भी गंदगी होगा वो भी सब साफ़ हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही कमाल की टिप्स है जो हम आप लोग के साथ शेयर किए हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही आसान तरीका है, आप कंघी इस तरीके से साफ़ कर सकते हैं। तो देखिए मिनट भी नहीं लगा है और ये थोड़ा सा भी गंदा नहीं रहेगा। तो इसी तरीके से हम सारे कंघी को साफ़ करते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, कितना सारा गंदा निकला है कंघी से। तो इस तरीके से कंघी में बैठ ही जाता है, क्योंकि बाल में तेल होता है ना, आप तेल लगाकर कंघी से साफ़ कर सही करते हैं बाल तो वो गंदा धीरे धीरे गंदा इसमें कंघी में बैठ जाता है, जो कि हफ्ते में एक बार भी इसे साफ़ करना ज़रूरी होता है। तो फ्रेंड्स, आप पानी में भी नहीं डालना चाहते हैं इस तरीके से तो आप आराम से इस तरीके से साफ़ कर लें। देखिए कितना सारा गंदा भी निकला है। आप देख रहे होंगे फ्रेंड्स कि आपके नज़र के सामने है और थोड़ा सा भी टाइम नहीं लगा है। और देखिए कितने अच्छे से हमारा सारा कंघी साफ़ हो गया है। तो ये आइडिया आप लोग को कैसा लगा फ्रेंड्स ज़रूर बताना। हमारे वीडियो किस कोने से देख रहे हैं फ्रेंड्स ज़रूर बताना। अगला है इस तरीके से यहाँ पे आप देख रहे हैं फ्रेंड्स मोरपंख है, हम इसको किस तरीके से यूज में लेंगे। तो ये बहुत ही कमाल का आइडिया है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे हर घर में ही इस तरीके से मोरपंख होता ही है, तो आप बहुत चीज़ में यूज किए होंगे। तो फ्रेंड्स आज हम कुछ अलग ही तरीके से यूज करेंगे इसको। यहाँ पे ले लिए हैं पिल्लो। तो देखिए फ्रेंड्स, कभी-कभी आप देखे होंगे अचानक से बच्चे सोते हैं तो वो बुरे बुरे सपने देखते हैं और चौंक कर वो जग जाते हैं और नींद भी अच्छा से नहीं आता है। कितने बच्चे के साथ ऐसा होता ही है, या फिर बड़ा हो, कितने लोग को सपना में कुछ ऐसा देख लेते हैं जो चौंक कर जग जाते हैं और फिर दोबारा नींद भी नहीं आता है। तो फ्रेंड्स ये जो आइडिया है ना बहुत ही कमाल का है। आप इस तरीके से आपके घर में मोरपंख तो है ही, नहीं है तो आप बाहर से भी ला सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप क्या करें, तकिए में इस तरीके से डाल दें और मोरपंख को इस तरीके से डालकर छोड़ दें छोटा सा। इससे क्या होगा, आपके बच्चे को जो बुरे सपने आते हैं या फिर जग जाते हैं चौंक कर, तो ये सब नहीं होगा। तो फ्रेंड्स ये कैसा लगा आप ज़रूर बताना। दूसरा है इस तरीके से सॉक्स से लेकर, हमारे घर में पुराने सॉक्स इस तरीके से पड़ा हुआ रहता है तो साफ़ सुथरा होना चाहिए और यहाँ पे हम ले लिए हैं। तो अक्सर देखिए फ्रेंड्स क्या होता है ना, हमारे पास चूड़ियाँ बहुत रहती है कांच की, जो कहीं अब हम जाते हैं तो वहाँ हमें बहुत सारा चूड़ी भी लेकर जाना पड़ता है। अब हम इस तरीके से चूड़ी को रखते हैं तो टूटने का डर भी होता है और कितनी चूड़ी हमारे सेट होता है जो कि एक दो टूट ही जाता है कहीं जाने में। तो आज जो हम टिप्स लेकर आई हूँ फ्रेंड्स। आपकी कांच की चूड़ी भी आप बहुत सारे चूड़ी ले जा सकते हैं और फिर एक भी नहीं टूटेगा। तो फ्रेंड्स आपको करना क्या है, इस तरीके से देखिए, अब हम इतना चूड़ी लिए हैं, आपको बता रहे हैं फ्रेंड्स, आप इसके जगह पे बहुत सारे चूड़ी भी इस तरीके से ले सकते हैं सेट कर कर। और फिर देखिए हमें करना क्या है फ्रेंड्स, ये चूड़ी को इस तरीके से हम रखेंगे, देखिए डब्बे में भी रखेंगे तो दबा कर कहीं पे भी इस तरीके से आप बैग में रखते हैं तो दबाने का डर भी होता है और वो टूट ही जाता है। तो इस तरीके से शौक से लेना है, जो भी आपके घर में जैसे कि पड़ा हुआ रहता है ना, एक खो जाता है और एक इस तरीके से पड़ा हुआ रहता है, अक्सर ऐसा हो ही जाता है। तो फ्रेंड्स हमें करना क्या है, इस तरीके से चूड़ी को देखिए हम पहले सेट कर लेंगे और देखिए सॉक्स में हम किस तरीके से डालेंगे। आप इसमें बहुत सारे चूड़ी भी रख सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स हम इस तरीके से चूड़ी को ऐसे ले लेंगे, जितने भी हमारे पास चूड़ी है वो सबको लेकर और इस तरीके से सॉक्स में आप जैसे कि ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स हमें किस तरीके से रखना है और इस तरीके से रख लेंगे। और ये जो बेसी बचा हुआ है ना, आप देख रहे हैं सॉक्स बाहर, उसको भी अंदर कर देंगे। तो ये जो है चूड़ी के बीच में चला गया है। अब ये दबाएगा भी तो नहीं टूटेगा, हम कहीं पे भी साइड में बैग में इसे रख देंगे तो एक भी नहीं टूटेगा फ्रेंड्स। ये बहुत ही बढ़िया आइडिया है जो कि हम आप लोग के साथ शेयर किए हैं। तो देखिए फ्रेंड्स ये दबाएगा फिर भी नहीं खुलेगा और ना ही ये टूटने का डर भी होगा। तो इस तरीके से आप बहुत सारी चूड़ियाँ ले जा सकते हैं, कहीं बाहर जा रहे हैं या फिर घर में रख रहे हैं तो गंदा से भी बच।